तुलाही वबरकातू कभी हमें एक स्केट करने वाले हैं जिसका नामें अच्छाई का रास्ता एक लड़की है जो रास्ते से जा रही है और वो कच्रा देख कर भी उससे उठाती नहीं है दुसरी लड़की भी मुबाईल पे खेलते हुए रास्ते से जा रही है और वो भी कच्रे को नहीं उठाती है और उसके बाजू से चली जाती है तिसरी लड़की तिसरी लड़की रास्ते से जाते हुए उसके पैर पे फत्तल लग जाते है फिर भी वो कच्रे को नहीं उठाती है और उसके बाजू से चली जाती है अभी एक नेक खातून आती है और वो कच्रे को उठाकर बाजू पे रख देती है अरे ये कच्रा किसने पे का है इसने किसी को नुखसाद पहुच जाएगा जास्ते से तकलीफ देजी इसको हटाना ये मौविन की शाल है मौविन अपनी तकलीफ दूसरे पर नहीं डालता मौविन वो है जिसको तकलीफ पहुचे तो उसकी वज़े से किसी दूसरे को तकलीफ ना पहुचे वो दूसरे के लिए रास्ता वार करता है, रास्ता खराब नहीं करता हर मुसल्मान को चाहिए कि वापनी तकलीफ देज़ चीज़ को भूर करें दूसरे के लिए